साथियों, आजादी के 75 वर्षों में हमारा भारत कहीं से कहीं पहुँच सकता था और ये मैं बहुत जिम्मेवारी से कह रहा हूँ कहीं से कहीं पहुँच सकता था हम भारतियों के सामर्थ में कभी कोई कमी नहीं रही है लेकिन सामान्य भारतिय के इस सामर्थ के साथ हमेशा ब्रश्टाचारी और परिवारवादी पार्टियों ने अन्याय किया आज देश के लोग दोहजार चोबिस चुनाओं में फिर एक बार हमारी सरकार वापस लाने का मन बना चुके हैं निर्णाई ले चुके हैं ऐसे मैं भारत की बदहाली के जिम्मेदार कुछ लोग अपनी दुकान खोल कर बैठ गए हैं इन्हें देखकर मुझे एक कविता की कुछ पंक्तिया याद आती है एक कवी महाशय ने अवधी में लिखा था ये अवधी भाशा में लिखी गई कविता है गाईत कुछ है, हाल कुछ है, लेबिल कुछ है, माल कुछ है यानि गाणा कोई और गाया जा रहा है, जेपकुछ सच्चाई कुछ और है नेबल, लेबल किसी और का लगाया गया है, जब कि प्रोडक कुछ और ही है इनकी दुकान की यही सच्चाई है, इनकी दुकान पर दो चीजों की गारंटी मिलती है एक तो यह अपनी दुकान पर जाती वाद का जहर बेचते हैं और दूसरा यह लोग अवसिमीद प्रष्टाचार करते हैं आज कल यह लोग बैंगलूरू में जुटे हैं एक जमाने में एक गाना भव मशूर था मुझे तो पुरा याद नहीं है लेकिन मुझे याद आ रहा है एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग आप देखिए यह लोग कितने चहरे लगा कर बैटे हैं जब ये लोग कैमेरे के सामने एक फ्रेम में आ जाते हैं तो पहला विचार देश के सामने क्या आता है पहला विचार देश के लोगों के मन में यही आता है पूरा फ्रेम देखकर के देशवासी यही बोल उठता है लाखों करोणों रुपिये का ब्रश्टा चार इसलिए देश की जनता कह रही है कि ये तो कटर प्रष्टाचारी संवेलन हो रहा है कटर प्रष्टाचारी संवेलन हो रहा है ये लोग गाह कुछ और रहे हैं हाल कुछ और है इन्होंने लेबल कुछ और लगाया हुआ है माल कुछ और है इनका प्रोडक्ट है 20 लाग करोड रुपिय के गोटाले की गारंटी 20 लाग करोड रुपिय के गोटाले की गारंटी साथियो इस बैठक की एक और खास बात है अगर कोई करोडों के गोटाले में जमानत पर है तो उसे बहुत सम्मान की नजर से देखा जाता है अगर पूरा का पूरा परिवार ही जमानत पर है तो उसकी और ज़्यादा खातिरदारी होती है अगर किसी दल का कोई वर्तमान मंत्री प्रस्टाचार के मामले में जेल जाता है तो उसे एक्स्ट्रा नंबर देकर स्पेशल इन्वाइटी बुला कर बुलाये जाता है अगर कोई किसी समाज का अपवान करता है अदालत से सजा पाता है तो उसकी बड़ी आवा भगत होती है अगर कोई अदालत से करोडों के गोटाले में दोसी पाया गया है तो इस बैठक में शामिल होने की उसकी कौलिफिकेशन और बढ़ जाती है बलकि ये लोग तो उससे मारदर्शन बागते है ब्रस्टाचार को लेकर इनमें बड़ी आत्मियता है बड़ा प्रेम है इसलिए 20 लाख करोड रुप्ये के ब्रस्टाचार की गारंटी देने वालिये लोग बड़े प्रेम से बड़ी आत्मियता से आपस में मिल रहे हैं